So hey guys welcome back to my channel Rama तो आप भी सोच रहे हैं कि इस दिवाल में एक माक अली का ड्रोइग किया जाए जो की बहुत ज़्यादा इजी और कलर भी बहुत ज़्यादा इजी तरीके से होगा So आप सही वीडियो पे कलिक किये हो तो आज की इस वीडियू में माय अले का जो खलर हैं ओमें आपको करके ठिखा हो एन इसका आउटलैन आपको मेरी यूटूब चैनल की community पर मिल जाएगा इस वीडियो में आपको color करने सिखाओंगे step-by-step की कौन-कौन सा color किस किस जगह पे यूज करने से आपका जो परफेक्ट कलर है वह उभर के आएगा आज में जो जो मैटेरियल्स यूज किया हूँ और डॉम्स का स्केजबुक है और कलर के लिए मैं हाँ पर पोलो का ओयल पैस्टिल यूज कर रहा हूँ फ़स्ट में जो यहां पर एक लेजर दे रहा हूँ वाटर का वह पर मैं मिक्स किया हूँ वइट ऐकृलिक कलर और साथ में मैं थोड़ा पर्शन ब्लूओ कलर भी यूज किया हूँ तो इसको मैं पानी से थोड़ा एट करकर ऊसको एक लिकुट सा बना लिया और color यहापर आपको देखेगा कि sky color यहापर आ गया है तो उसको मैं paper की उपर यहापर इस तरह का एक creative सा background में तयार कर लिया हो तो आप चाहे तो आप एक avoid भी कर सकते हैं इसको करने से एक पीछे का जो background आएगा वो देखने में काफी ज़्यादे attractive लगेगा सो एक बाद ज़रू ट्राइ करना background color सुकने के बाद में यहापर first of all eyes से शुरुवाद करूँगी और eyes को यहापर में color करने के लिए पहले में हलका brown color and उसके साथ में black और थोड़ा white glass marking का use करूँगा साथ में eyelashes को drawing करने के लिए यहापर में black glass marking का use करूँगा और यहापर में skin color करने के लिए पहले एक sky blue color को एक हलका सा layer दे रहाओ और उसके बाद में medium जो blue होता है उसको use कर रहाओ और यहापर eyebrow पे में पहले हलका brown और उसके साथ में black glass marking का use करूँगा और उसको blend करने के लिए में green glass marking का use कर रहाओ तो यहां पर जो हमारा आइस का सब प्रोसेसर हो कम्प्लीट हो चुका है और उपर में यहां पर औरेंज कलर वर्मिलियन एंड रेड और लास्ट में में चार्मिन कलर यूज़ करके उसको हातों से ब्लेंडिंग कर रहा हो से टूल के यूज़ करते हैं तो सो में यहां पर हातों का ही यूज़ करता हूँ आप चाहे तो हातों के अलाबा में यहां पर वाइट ग्लास मार्किंग का यूज़ किया हो ब्लेंडिंग के लिए तो उपर आप दे सकते हैं जो मैं 3 नेत्र ड्राउ कर रहा उसका नीचे जो चांट सा एक चीज है तो उसको मैं करने के लिए वाइट अक्रिलिट कलर का यूज क्या हूँ और नीचे में यहाँ पर आप देख सकते कि मैं पर्शन डू मेडियम ब्लू और साथ में में स्काई बुलू का यूज करके नीचे जो हमारा ब्लू का पोर्शन है उसको कम्प्लीट कर लिया तो इस वाला ड्राइंग आप जरूर करना और करने के बाद मुझे इंस्ट्राग्राम में इसको टैग कर देना तो यहाँ पर आपको इंस्ट्राग्राम का मेरी डिस्क्रिप्शन पर इंस्ट्राग्राम का मिल लिंक मिल जाएगा राम आर्ट पर तो वहाँ पर इस ड्राइ YouTube से मुझे इस video में देख रहे हो तो प्लीज एक subscribe जाए जरूर करना एंद वीडियो आपको अगर थोड़े भी ऐस्चा लगते हो तो एक like जरूर करना और कमेंट करना कि इस वहला drawing कैसा हुआ इसका next drawing आप क्या देखना चाहते हो वो भी मुझे comment पे बता सकते so यहाँ पर मैं अब hair को color करूँगा तो यहाँ पे सबसे पहले एक first layer करने के लिए आपको एक हलका brown color को use करना है and उसके बाद आप glass marking से या आप polo color की black color से भी आप जो hair का black ball portion उसको कर सकते तो लास्ट में मैं जो hair का blending करने के लिए मैं green glass marking का use किया हूँ तो यहाँ पर hair viscous rose यहाँ चाहिनर उसको मैं यहाँ पर color करने के first मैं a pink color and उसके साथ थोड़ा lemon yellow और लास्ट में red और charming color से उसको complete कर दूँगा और आप यहाँ पर देख सकते कि मैं जो white color में यहाँ यहाँ यूज कर रहा हूँ और मैं acrylic का white color यूज कर रहा हूँ तो आप यहाँ चाहिए तो आप white nut का use कर सकते तो फिर से मैं एक बार repeat कर देता हूँ कि आज मैं ड्राइं करने के लिए कौन कौन सा material से यूज किया हूँ तो मैं यहाँ पर paper के लिए dom sketchbook का यूज किया हूँ और color मैं यहाँ पर polo का oil pastel यूज किया हूँ और उसके साथ मैं acrylic का white color और उसके साथ मैं watercolor का Persian blue color यूज कर रहा हूँ background color करने के लिए और जो कोई भी jeweler आपको देख रहा है वो मैं white acrylic color का यूज किया हूँ तो आएगेस आपको इस वीडियो पसंद आया होगा और वीज वीडियो अगर पसंद आये तो एक like ज़रू करना चैनल को चैनल पर अगर नहीं हो तो subscribe कर देना फिर मिलेंगे और एक किसी नए वीडियो को साथ तक्टक्त लिए happy देवाली